हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने DainikStudyPoint YouTube channel में। और देखिए आज एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना हरियाणा में मूर्तिकला व चित्रकला इससे संबंधित क्वेश्चन रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप HSSC के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस हरियाणा में मूर्तिकला व चित्रकला इस वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि ये ना ऐसा टॉपिक है यहाँ से ना हर बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसमें ऐसे क्वेश्चन रहेंगे जो सभी आने वाले सभी एग्जाम के लिए उपयोगी रहेंगे। तो देखिए वीडियो को लास्ट क्वेश्चन तक देखना और इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास आए। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो का पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। इसका ना लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, तो वहाँ पर जाकर आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए आज की इस वीडियो में भी आपके लिए टेस्ट रहेगा, तो आप अपना टेस्ट लगाना और देखना कि आप इनमें से कितने सही कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध के सिर की मूर्तियाँ कहाँ से मिली है? तो देखिए इसमें ना आपको फाइव सेकेंड का टाइम दिया जाता है, आप अपना आंसर सोचना, उसके बाद सही आंसर बता दिया जाएगा। तो देखिए महात्मा बुद्ध के सिर की मूर्तियाँ ये मिली है गुरुग्राम, रोहतक, कुरुक्षेत्र, इन सभी जिलों से ये मूर्तियाँ मिली है। तो देखिए इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा। आपको ध्यान रखना है कि महात्मा बुद्ध के सिर की मूर्तियाँ गुरुग्राम, रोहतक और कुरुक्षेत्र इन सभी जगह से मिली है। अगला क्वेश्चन है, दूसरी सदी की व लाल पत्थर की मूर्तियाँ ये कहाँ से मिली है? तो देखिए दूसरी सदी की व लाल पत्थर की मूर्तियाँ ये मिली है थानेसर से और इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, और देखिए थानेसर कहाँ पर है, तो ये है कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, बलराम की मूर्ति कहाँ से मिली है? तो देखिए बलराम की जो मूर्ति है ये मिली है रोहतक से और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, लाल पत्थर से बनी शिव की मूर्ति ये कहाँ से मिली है? तो देखिए लाल पत्थर से बनी हुई शिव की मूर्ति ये मिली है गुरुग्राम से और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए गुरुग्राम में भी हरनौल एक गांव है, वहां से ये मूर्ति मिली है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और देखिए कहीं पर हरनौल लिखा हुआ है, कहीं पर हरसोल लिखा हुआ है, तो ये दोनों एक ही नाम है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। चाहे हरसोल लिखा हो या फिर हरनौल लिखा हो, ये एक ही गांव के नाम है। अगला क्वेश्चन है, यक्ष यक्षिणियों की मूर्तियां ये कहाँ से मिली है?
तो देखिए यक्ष यक्षिणियों की मूर्तियां ये मिली है पलवल, भादस, हथीन, इन सभी जगह से मिली है। तो इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा, उपरोक्त सभी। और देखिए ये ना फरीदाबाद से भी मिली है, तो ये भी आपको साथ में ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य स्तंभ पर बनी मूर्ति कहाँ से मिली है? तो देखिए सूर्य स्तंभ पर बनी हुई मूर्ति ये मिली है थानेसर से और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, और थानेसर कहाँ पर है? तो ये है कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, शेष सैया पर लेटे हुए विष्णु की मूर्ति ये कहाँ से मिली है? तो देखिए शेष सैया पर लेटे हुए विष्णु की मूर्ति ये मिली है फाजिलपुर से और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए फाजिलपुर कहाँ पर है? तो ये है सोनीपत डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए ये क्वेश्चन है काफ़ी बार पूछा जाता है और ये ना इम्पोर्टेंट है, तो आपको ध्यान रखना है कि शेष सैया पर लेटे हुए विष्णु की मूर्ति फाजिलपुर से मिली है और फाजिलपुर सोनीपत में है। अगला क्वेश्चन है, सैंधवकालीन पुते हुए मृदभांड उन पर टेढ़ी मेढ़ी रचनाओं की चित्रकारी है, ये कहाँ से मिले हैं? तो देखिए सैंधवकालीन मृदभांड जिन पर टेढ़ी मेढ़ी रचनाओं की चित्रकारी है ये मिले हैं बनावली से और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए जो बनावली है ये है फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए ये भी पूछा जा सकता है कि ऐसे मृदभांड जिन पर टेढ़ी मेढ़ी रचनाएं रचना रचनाओं से चित्रकारी हुई है ये किस काल के हैं? तो आपको ध्यान रखना है ये सैंधवकालीन है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर गुप्तकालीन सूर्य की मूर्ति ये कहाँ से मिली है? तो देखिए उत्तर गुप्तकालीन सूर्य की मूर्ति ये मिली है अग्रोहा से और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, और देखिए अग्रोहा कहाँ पर है? तो ये है हिसार डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में मूर्तिकला का सर्वाधिक विकास किस काल में हुआ? तो देखिए हरियाणा में मूर्तिकला का सर्वाधिक विकास ये हुआ गुप्त काल में और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर गुप्तकालीन शिव की मूर्तियां कहाँ से मिली है? तो देखिए उत्तर गुप्तकालीन शिव की मूर्तियां हैं ये मिली है बरवाला और नौरंगाबाद से, तो इसमें ऑप्शन सी सही रहेगा, ए और बी दोनों। ठीक है, और देखिए जो बरवाला है ये है हिसार डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। और देखिए जो नौरंगाबाद है ये है भिवानी डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर गुप्तकालीन विष्णु की मूर्ति ये कहाँ से मिली है? तो देखिए उत्तर गुप्तकालीन विष्णु की मूर्ति ये मिली है मोहनबाड़ी से और इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, और देखिए जो मोहनबाड़ी है ये कहाँ पर है? तो ये है रोहतक डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, मथुरा कला के प्रभाव वाली शुंग व कुषाण कालीन लाल पत्थर की मूर्तियां ये कहाँ से मिली है?
तो देखिए मथुरा कला के प्रभाव वाली शुंग व कुषाणकालीन लाल पत्थर की मूर्तियां ये मिली है सौंद, साघेल और खोखरा कोट से, और इसमें ऑप्शन डी सही है। उपरोक्त सभी इन जगहों से मिली है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और देखिए जो सौंद है ये कहाँ पर है? तो ये है फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में। और जो सांघेल है ये है गुरुग्राम में एक गांव है, वहाँ से वहाँ पर है। और देखिए जो खोखरा कोट है ये है रोहतक डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और देखिए खोखरा कोट से इंडो ग्रीक सिक्के भी मिले हैं, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। तो देखिए जो मथुरा कालीन, शुंग व कुषाण कालीन लाल पत्थर की मूर्तियां हैं ये इन सभी जगह से मिली हैं, तो इसमें ऑप्शन डी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, अठारहवीं शताब्दी में चित्रकला को प्रोत्साहन किसने दिया? तो देखिए अठारहवीं शताब्दी में चित्रकला को प्रोत्साहन ये दिया रेवाड़ी के रावों ने, और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, रेवाड़ी में किससे संबंधित चित्रों का विकास हुआ? तो देखिए रेवाड़ी में किससे संबंधित चित्रों का विकास हुआ? तो ये हुआ श्री कृष्ण से संबंधित, और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से शासक एक कुशल चित्रकार थे? तो देखिए इनमें से देखना है कि कौन से शासक हैं जो एक कुशल चित्रकार हैं, तो ये है हर्षवर्धन, और इसमें ऑप्शन ए सही है, ठीक है। और देखिए हर्षवर्धन गद्दी कर अपनी गद्दी पर कब बैठा था? तो ये 606 ईस्वी में बैठा था, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। और इसकी मृत्यु ना छः सौ सैंतालीस में हो गई थी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इनकी ना तीन रचनाएं हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए बता देती हूँ, एक है रत्नावली, एक है प्रियदर्शिका, और ये देखिए एक है नागानंद, तो आपको ये भी ध्यान रखनी है। नागानंद है, एक रत्नावली है, एक प्रियदर्शिका है, एक नागानंद है, ये तीन रचनाएं हैं इनकी। इन तीनों रचनाओं में से भी हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको इनका नाम भी ध्यान रखना है। और देखिए हर्षकालीन ना जो ताम्र मुद्राएं मिली थी ये सोनीपत जिले से मिली हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, जैन मूर्तियां कहाँ से मिली है? तो देखिए जो जैन मूर्तियां हैं ये मिली है हांसी और रानिया से, और इसमें ऑप्शन सी सही रहेगा, ए और बी दोनों, ठीक है। और देखिए जो हांसी है ये है हिसार में, और जो रानिया है ये है सिरसा डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, एक मूर्ति में संगीतकार बैलगाड़ी में यात्रा करते दिखाई देते हैं, यह मूर्ति कहाँ से मिली है? तो देखिए एक मूर्ति है जिसमें संगीतकार बैलगाड़ी में यात्रा करते हुए दिखाई देते हैं, ऐसी मूर्ति कहाँ से मिली है? तो ये मिली है सुग से, और इसमें ऑप्शन सी सही है, ठीक है। और देखिए जो सुग है ये है अंबाला डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ऐसी मजार है जहां पर महिलाओं का जाना वर्जित है?
तो देखिए इनमें से ऐसी कौन सी मज़ार है जहाँ पर महिलाओं का जाना वर्जित है? तो वह मज़ार है संत हमजा पीर की मज़ार और इसमें ऑप्शन डी सही है, ठीक है। और देखिए ये मज़ार है कहाँ पर? तो ये है महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। और देखिए जो काबुली बाग मस्जिद है ये पानीपत में है और लाल मस्जिद ये रेवाड़ी में भी है और ये रोहतक में भी है। और देखिए जो नूरी दरगाह है ये मस्जिद है, ये है करनाल में, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, शारदा देवी का मेला कहाँ लगता है? तो देखिए जो शारदा देवी है इसका मेला लगता है, ये लगता है अम्बाला में और इसमें ऑप्शन ए सही है, ठीक है। और देखिए अम्बाला में भी त्रिलोकपुर एक जगह है, वहाँ पर ये मेला लगता है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, कुबेर तीर्थ कहाँ पर है? तो देखिए ऑप्शन ए है अम्बाला, बी है पानीपत, सी है कुरुक्षेत्र, डी है करनाल। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और देखिए जो दूसरा क्वेश्चन है वह है, ग्यारह रुद्री शिव मंदिर कहाँ पर है? ऑप्शन ए है गुरुग्राम, बी है पानीपत, सी है पंचकुला, डी है कैथल। तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और देखिए इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको एक ही कमेंट में करने हैं और आपका स्कोर कितना हुआ ये भी टाइप कर देना। तो देखिए ये थी आज की हमारी वीडियो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास आए। Thank you.